हेलो बच्चों, गुड मॉर्निंग। मैं हूं नैन्सी मैम, हिंदी क्लास के साथ। आज भी आप लोगों को ये हिंदी की बुक है, इसको बेटा जहां तक आपकी पढ़ाई हो चुकी है आपको हिंदी और मैथ्स में कंप्लीट करनी है, ठीक है। उसके आगे नहीं करनी है जो सिलेबस में अभी जहां तक आपको पढ़ाया गया है, जहां तक सिलेबस में अभी एग्जाम आएंगे, ठीक है, जिस पोर्शन से एग्जाम में आएंगे मात्र आपको वहीं तक कंप्लीट करना है, ठीक है बच्चों। तो आप कंप्लीट करोगे ना अच्छी तरह से। तो बच्चों आप ये वाली बुक खोलो, My Holiday Activity, ठीक है। मैं भी खोलती हूँ। आप यहाँ देख सकते हो बच्चों, भाषा विकास है, ठीक है। और पेज नंबर आपके कितना है, आपके पेज नंबर सेंटर में दिए हुए हैं, इस एप्पल में जो बनी हुई है एप्पल सेंटर में, वहां पर आपके दिए हुए हैं सेवन फोर सेवेंटी फोर आपके पेज नंबर दिए हुए हैं, ठीक है बच्चों। तो ये पेज नंबर आप खोल लो, यहाँ पर सेंटर में है सेवन फोर सेवेंटी फोर, ठीक है। बहुत छोटी सी लिखी हुई है, इसलिए मैं मुंह से बता दे रही हूँ आपको, ताकि आपको दिखाई नहीं दे रही हो तो अच्छी तरह से आप सुन पाओ मेरी बात, ठीक है। भाषा विकास है और इस कॉर्नर में क्या दिया गया है, डी ए टी ई डेट। आपको एज यूजुअल हमेशा की तरह आपको डेट लगानी है two one twenty one nine twenty twenty, ठीक है बच्चों। अब क्या है, शब्द बनाओ। गोले में दिए गए व्यंजन की सहायता से नए शब्द बनाइए। अब क्या है, गोले में दिए गए व्यंजन है, ये जो गोला बना हुआ है आपके यहाँ पर व्यंजन है और इन्हीं की सहायता से कोई आपको नई शब्द बनानी है। तो आपके बगल में इस तरह के शब्द दिए गए हैं, आप याद कर सकते हो बच्चों कि मैंने एक्टिविटी में इस तरह का बनाया था जब आप ऐसे करके पढ़ रहे थे, ठीक है। आप स्टार्टिंग में दो अक्षर से बने शब्द, नाला नल, जाला जल, इस तरह के एक्टिविटी आपने किया था, मैं उसको कलरफुल करवाई थी आपको, ठीक है। उसी तरह से आपको भी करनी है, ठीक है बच्चों। तो आपको क्या करना है, ये जहां पर यहाँ पर साइड में आपको थ्री व्यंजन आपके लिखे गए हैं, ठीक है, अलग अलग अक्षर लिखी हुई लिखी हुई हैं, र, च और बड़ी की मात्रा। तो आपको एक बार इसको उठा करके इसके साथ मिला करके यहाँ पर लिखना है मैच करके, फिर च को खा के साथ मैच करके यहाँ लिखना है, फिर ई को खा के साथ मिला करके यहाँ पे लिखनी है, ठीक है। ये हो गया आपके दो अक्षर वाले शब्द, ठीक है। तो र ख क्या होता है, रख होता है, ठीक है। क्या होता है, र ख रख। आप लिखो पहले, आप हाथ रख सकते हो, लेफ्ट हैंड को आप यहाँ पर रख सकते हो, ठीक है। ये क्या है, र, और ये क्या हो गया आपके खा। तो क्या हो गया, पहले आपने र लिखा, फिर आप लिख दो खा, तो क्या हो जाएगा, रख, मतलब आपको रख देना है कोई सामान को, ठीक है। अब क्या है ये च, और इसको मिलाओगे तो क्या हो जाएगा, खा, चख, यानी कि आप लिखो पहले च फिर लिखो खा, चक। आई बात समझ में? अब ये क्या है? ई, ख, ईख। तो पहले किसको लिखना है? इधर वाली, बाहर वाली को लिखना है। ई, यानी कि बड़ी ई, और ये क्या हो गया आपके? ख, ईख। दिख रहा है बच्चों, अच्छी तरह से आ रही है बात समझ में मेरी? आ रही है ना बात? मेरी बात समझ में आ रही है ना बच्चों आपको अच्छी तरह से? अब यहाँ देखो, इसी तरह से यहाँ पर भी सेम दिया गया है, व, ट, वट, फ, ट, फट, ल, ट, लट। ठीक है, यहाँ पर भी आपको बनाना है ब, स, बस, न, स, नस, क, स, कस। ठीक है बच्चों, तो ये आप कर लोगे। तो एक मैं कर दी हूं, यहां से आपके होमवर्क हो गए, यानी कि एक मैं बता दी हूं ताकि आप खुद से करके देख सको कि आपसे बनता है क्या नहीं। आप मेरी बात समझ गए हो बच्चों? ठीक है, नेक्स्ट पेज की ओर जाएं। ये भी है भाषा विकास। यहां भी आपको कॉर्नर में डेट लगानी है। आज की डेट कितना है बच्चों? Two one twenty one nine twenty twenty. ठीक है बच्चों, सब बनाओ। अब ये क्या है? सही अक्षर को भरो। तो ये कहाँ पे भरना है, इसकी पेज नंबर हम लोग देख लें। जस्ट बगल में ही है आपके पेज नंबर। ये अनदर एप्पल की फोटो बनी हुई है, यहाँ पर आपके दिया हुआ है सेवन फाइव सेवेंटी फाइव। आपको कहीं दूर नहीं जाना है। ये क्या है? Seven five seventy five, just उसके बगल वाले चैप्टर्स में है। ठीक है, अब ये कौन सी फोटो बनी हुई है आपको पता है। ये कौन सी फोटो है? अनार की फोटो है। यहाँ पर लिखा हुआ भी है अ, ना में आ का मात्रा, र अनार। तो आपको पता है कि अनार में अ की जरूरत होती है, यानी कि इसका पहला अक्षर क्या है, सही अक्षर भरना है। ठीक है, तो जब तक आप अ से अनार, आ से आम, छोटी से इमली, बड़ी से ईख, छोटा ओ से उल्लू, बड़ा ओ से ऊन, ऐसे नहीं पढ़ोगे तो आपको उसका फोटो के साथ आप नहीं पढ़ोगे तो आपको याद भी नहीं होगा कि किसके अनार कौन से अक्षर से बनता है। ठीक है, क से कबूतर होता है, ख से खरगोश होता है, तो आपको पता होना चाहिए। ठीक है बच्चों, अब देखें आगे पढ़ें तो यहाँ पर बना हुआ था ना में आ का मात्रा, र प्लस में लिखा था, आ नहीं लिखा था, इसलिए यहाँ पर आ लिख दिया गया है। अब इस फोटो को देख करके आप जानो कि ये क्या है। आप दो अक्षर में पढ़े हो, ठीक है। ये है व का वक, व का वक। ठीक है बच्चों, अब ये पता है ना क्या है? ये शुगर केन है। शुगर केन एलिफेंट का फेवरेट है, उसको बहुत अच्छे से खाता है, तो उसको हिंदी में क्या बोलते हैं? बड़ी सी ईख। तो आपको यहाँ पर बनाना है बड़ी ईख।
ठीक है? अब ये क्या है? र था रथ। किसकी फ़ोटो है? रथ था। र था रथ। समझ में आ रहा है बच्चों? अब ये देखो, ये क्या है? क्यूट सा है, बहुत क्यूट है, बिल्कुल आपकी तरह नन्हा नन्हा है। ये है बेबी एलिफेंट। और बेबी एलिफेंट को हिंदी में क्या बोलते हैं एलिफेंट को? हाथी। तो आपको हाथी में आ का मात्रा दिया हुआ है और थी का मात्रा दिया है, लेकिन ह नहीं दिया है। तो हाथी बनाने के लिए मुझको हा की ज़रूरत है तो मैंने हा लगा दिया। ठीक है, अब क्या हो गया आपको? हाथी। अब यहाँ देखो बगल में ये हवन है। हवन में ऋषि ऋषि क्या कर रहे हैं? यज्ञ कर रहे हैं। क्या कर रहे हैं? यज्ञ। तो यज्ञ। ठीक है, समझ में आ गया? अब देखो, एक लोग है, यहाँ पर स्नेक है, स्नेक को बोलते हैं सांप, और ये क्या कर रहा है? बजा रहा है, बीन बजा रहा है। सांप बीन बजाएगा तो क्या होगा? सांप डांस करने लगेगा, बाहर निकलेगा। तो इसको क्या बोलते हैं हिंदी में? सपेरा। क्या बोलते हैं? सपेरा। सा पा में ए, रा में आ का मात्रा, सपेरा। ठीक है बच्चों? और ये तो देखो, ये तो आपका फेवरेट है, जो आप हमेशा खाते हो। ठीक है? ये हेल्दी चीज़ें हैं ना? क्या है ये? ये है फल, यानी कि फ्रूट्स। ठीक है? आई बात समझ में? तो ये आपका बच्चों सी डब्ल्यू है, आपको नहीं आएगा, इसलिए मैं इसको बता दी हूँ। ठीक है? आप इसको अच्छी तरह से पढ़ लो, अच्छी तरह से इसको करना। ठीक है बच्चों? नेक्स्ट देखूँ। ये तो आपका फेवरेट है, इसमें कभी मिस्टेक हो ही नहीं सकती। पेज नंबर कितना है पता है? फिर से एप्पल में ढूंढो आपके page number seven six seventy six. Next में ही आपका पेज नंबर दिया गया है सेवन सिक्स सेवेंटी सिक्स। ऊपर आए। अब देखो भाषा विकास है, यहाँ पर भी कॉर्नर में आपके डेट दिए गए हैं। आपको आज की डेट क्या लगानी है? Two one twenty one nine twenty twenty. ठीक है बच्चों, अब क्या है? शब्द बनाओ। दिख रहा है अच्छी तरह से? शब्द बनाओ, वर्णों को जोड़कर शब्द बनाना है। तो आपको क्या करनी है बच्चों? लेफ़्ट हैंड की फिंगर को आपको यहाँ पर रखनी है। ठीक है, वर्णों को जोड़कर शब्द बनाना है। तो क, म, र, कमर। ठीक है, तो पहले इसको लिखना है, बड़ी बड़ी सुंदर सुंदर गोल गोल लिखो। क, फिर यहाँ से फिंगर उठाओ, इस प्लस को और ये वाली इक्वल के साइन को आपको नहीं लिखनी है। ठीक है, क हो गया। अब ब्यूटीफुल सा माँ बना दो, और ये क्या है? र।
ठीक है? वन फिंगर लेफ़्ट हैंड के फिंगर को आपको यहाँ रखनी है और राइट हैंड से आपको लिखनी है मिला मिला के। जहाँ पर फिंगर रहेगा वही आपके अक्षर को लिखना है। फिर फिंगर उठ करके बीच में चला आएगा तो आपको बीच का अक्षर लिखना है। फिर फिंगर उठा करके आपको धीरे धीरे मूव करना है और आपको इस तरह से लिखना है। ठीक है? तो आपके एक बहुत अच्छा सा वर्ड्स तैयार हो जाएगा कमर। ठीक है? मैं एक ही बताऊँगी, बाकी सारे आपको बताना है। क, म, ल, कमल। म, ट, र, मटर। स, अ, क, सड़क। प, र, ख, परख। न, म, क, नमक, यानी कि सॉल्ट। आई बात समझ में? तो बच्चों, ये क्या है आपके होमवर्क। होमवर्क समझ में आ गए? Twenty one nine twenty twenty. ये सब आप कर चुके हो, इसीलिए आप तो तुरंत कर लोगे, मुझे पता है। आपको थोड़ा भी टाइम नहीं लगेगा। और ये बगल वाली पेज में भी आपके होमवर्क है। ठीक है बच्चों? भाषा विकास, यहाँ पर भी आपको डेट लगानी है two one twenty one nine twenty twenty. ठीक है? अब ये नहीं बताऊँगी, इसमें से ये कप में से धुआँ उठ रहा है। ये क्या है? बता दूँ? ये तीन अक्षर वाले शब्द हैं। ठीक है, यहाँ पे क्या दिया हुआ है? चित्र पहचान, आपको चित्र पहचाननी है और उसके नाम नाम लिखनी है। दिए गए चित्रों को देखकर नीचे सही नाम लिखे हैं। ठीक है, अब आपका नाम है अनन्या तो कोई आपको अनन्या ही तो बोलेगा? बोलेगा कि नहीं बोलेगा? तो जो आपका नाम होगा आपको वही बोलेगा। अगर आपको कोई और नाम से कोई पुकारेगा तो आप जाओगे उसके पास? नहीं जाओगे ना? तो वैसे ही यहाँ पर जो इसका नाम है आपको वही लिखनी है। ठीक है, ये क्या है? हॉट है, बहुत गर्म है, तो आपको लिखना पड़ेगा गरम गरम। ये क्या है? कलश। आपको लिखना पड़ेगा कलश कलश। ये क्या है? इरेजर। इरेजर को हिंदी में क्या बोलते हैं? रबड़। रबड़ रबड़। ये क्या है? पी, यानी कि मटर मटर। दिख रहा है बच्चों? ये बहुत सुंदर सा घर है, तो ये क्या लिखना है इसमें? भवन भवन। ये क्या है? भवन भवन। और ये क्या कर रहा है? ये कर रहा है, आप यहाँ पे यज्ञ नहीं लिख सकते हो, ये तीन अक्षर से बने शब्द हैं, तो आपको लिखना पड़ेगा यज्ञ को और क्या बोलते हैं? हवन। ये है ना हवन, तो आपको लिखना पड़ेगा हवन हवन। ये तीन अक्षर वाले शब्द हैं। ठीक है, आई बात समझ में? तो ये भी बच्चों आपके क्या है? होमवर्क। आपको बहुत ज्यादा होमवर्क मिल रहा है क्योंकि आपको सब आता है और आप तुरंत बना लोगे, मुझे पता है। नेक्स्ट पेज में भी होमवर्क दे दूं, बस लास्ट पेज है। ये इसलिए है क्योंकि ये भी तीन अक्षर वाले शब्द ही हैं और मैं चाहती हूँ तीन अक्षर वाले शब्द को आप आराम से, आसानी से, जल्दी जल्दी कर दो। ठीक है, ये आपकी डेट है Two one twenty one, nine twenty twenty. ठीक है, आप जितना बनाओगे आपके नंबर्स उतने अच्छे आएंगे। भाषा विकास, शब्द बनाओ, वर्णों को जोड़कर शब्द बनाना है। फिर यहाँ पर तीन अक्षर हैं, न ह र नहर, यहाँ पे लिखना है। एक एक करके आपको लेफ्ट हैंड से आपको रखनी है और यहाँ पर लिखते जानी है। ठीक है, राइट हैंड से मैं पढ़ दे रही हूँ। क ल म कलम, प पतंग, ता पे बिंदु है, ठीक है, ऊपर में व च न वचन, र म न रमन नाम है, सरल सरल यानी कि इजी। ये समझ में आ गया बच्चों? तो आपको यहाँ तक तीन अक्षर के शब्द कंप्लीट करनी है। अब आगे मैं आपको चार अक्षर के शब्द पढ़ाऊंगी। तो बच्चों आज के लिए फिलहाल इतना ही। आपके पता ही है पेज नंबर कितना है, सेवन एट सेवेंटी एट। हमेशा आप देखना सेंटर में ही, एप्पल के अंदर में ही आपको सेंटर में लिखा गया है seven eight seventy eight page number. ठीक है बच्चों, तो आप अच्छी तरह से करोगे ना, प्रॉमिस करो कि आप खूब मन लगा के पढ़ोगे और फर्स्ट डिवीजन तो आपको आना ही आना है। ठीक है, अब कोशिश करो कि आप अपने मेहनत से पढ़ाई करो। ठीक है, आपको जो भी दिक्कत होगा, जो भी शिकायतें होंगी, आप कैंपस करके मैसेज बॉक्स में आप कर सकते हो। ठीक है बच्चों, तो आज के लिए इतना ही। नेक्स्ट वीडियो में हम लोग कुछ एमसीक्यू क्वेश्चन के साथ और चार अक्षर से बने हुए शब्द पढ़ेंगे। ठीक है, तो जहां तक आप पढ़े उस बुक को कंप्लीट करनी है। ठीक है बच्चों, ओके बच्चों, bye bye and take care.